यूपी स्कॉलर सिब दोहजार चोबिस में कब आयेगी आप मेंसे बहुत सारे स्टुडेंट और डिपलोमा वाले स्टुडेंट बहुत सारे कमेंड कर रहें आप श्टूडेंट जो भी हैं वह जानना बीचा रहे होंगे कि हमारा जो scholarship कमने form फिल किया है इसका जो renewal वाले है फिर नया form जिनोंने फिल किया उनका scholarship यानि कि वजीफा जो होता है छात्रावती वो कब तक आएगी और कब आएगी तो आज कि इस वीडियो में इसी की बारे में जानकाई देने वाले और बहुत फारे student के status में जब वो side open करते तो बहुत फारे problem आती है तो उनके बारे भी आपको बताएंगे कि क्यो problem आ रहे है इसका solution क्या है उसके बाद चात्रावती यानि कि वजीफा कब तक आएगा आपके खाते में उसकी बिजानकाई देंगे तो वीडियो को complete देखिएगा अगर पूरी जानकाई ठीक है तो इन सभी के बारे में आपको पहले जानके देदे सबसे पहले इस समय जो अभी दो तीन चार दिन से एक बहुत बड़ी problem चल लेए कोई भी student अपना status नहीं देख पा रहा है जब status देखने जाता है तो देखिए scholarship of sale website पे जब status चेक करने जाते तो वहाँ पर सबसे समाज कल्याण विभाग की और से तभी ये वी आर सोरी बताता है ठीक है इसके दू कारण है एक उपर फिस फाइड या तो डाउन की जाती समाज कल्याण विभाग की और से तब आपको वी आर सोरी देखने को मिलेगा जब status चेक करेंगे तो यह पर दूफरा कारण ये भी ह करी तो आपको खुल जाएगा status अगर उपर से बंद की गई है तो आप दिन में मतलब के ओपन करिए चाहा है बारा बज़े रात को बंद ही दिखाएगा यह बहुत बड़ी समस्या है लेकिन यह समस्या है यह विदिन 10 डेज के अंदर आपके हो जाएगी ठीक है आप स्टे स्टेटर में दिखा रहां बहुत दिन के अंतराल आप लोगो साइट खुलने लगेगी यह पिर रात वाद में आप ट्राइगा मतलब की जबना चाहे गाले को सही कर दिया उनका मतलब की जो समस्या का थी जो स्टेटर में कमिया दिखाई ती उसके बाद से उपर आप सभी का इंकम सार्टिपिकेट तो रिजक्ट हो जाएगा तीन साल के अंदर का ही मान्य होता है आई प्रमाण सब्सक्राइब यह बहुत बड़ी समस्चा है लेकिन यह वाली जो समस्चा है इसमें आपको अधार कार्ड में वाला एकाउंट है ठीक उसमें अधार या फिर आप बैंक जाके वहां पर उसमें आधार लिंक करा लिजिए और उनसे बोल दीजिए कि हमारी स्कॉलर सी पाना त पैसा बाहर से आ सके यह वाली प्रोब्लम हो जाएगी इस तरह सोल्व हो जाएगी पेंडिंग डेटा डेटा डेश्टे के स्कॉलरॉशिप कमेटी कर दो से मतल्ब दिखाया रहे ठीक है तो इस तरीकी कि जो बिभिन प्रकार की समस्या है जैसे कि वीर स्टोरी साइट ओप प्रोब्लम और और यह मतलब कि आपका दिखा रहा है कौन सा प्रोबलम कि प्रोब्लम मा रहा है यह प्रोबलम आ रहा है यह फिर आपने स्कूल में टिकर गए तो आपका कुछना कुछ तो यहां से सुन लीजिए पिछले फाल 2030 में जो इसकोलर सीप आई थी यूपी स्कॉलर्णों में आई थी कितने में ती कुछ स्कॉलर्ण में मतलब कि कुछ स्कॉलर्ण के रुप में माल लेते हैं ठीक है मार्च में आई थी मार्च के लास्ट में कुछ स्टुडेंट के आई थी ठीक है और कुछ स्टुडेंट की अप्रेल के फर्स्ट वीक में आई थी कुछ स्टुडेंट की जो वजीफा है वो पंदरा अप्रेल में आई थी कुछ स्टुडेंट ऐसे हैं जिनकी स्कॉलर्ण जो scholarship जो आने की उम्मीद है वो आप सभी की सुरुवात जब होगी scholarship आने की वो 20 से 25 मार्च के बाद ही होगी ठीक है 20 मार्च और 25 मार्च के बाद ही आप सभी की scholarship यानि की वजीफा आना फुरू होगा और ये कई चरण में आएगा एक ही साथ नहीं तो टेंसर नहीं वाली बात नहीं है जैसे कि जिस इसाथ आपने scholarship का registration कराया था है मतलब आपने form फिल किया था उसी इसाथ दीर दीर करके आप से भी के scholarship पाती रहेगी और जैसे भी first payment release होगी ठीक है फर्स्ट शिप्ट वाली रूप हो सकते हैं कमेंट में और मिलते हैं को नहीं वीडियो में जैहिंद